नमस्कार, Competition Community के कॉम्प्रिहेंसिव current affairs प्रोग्राम में मैं पुखराज करता हूं एक बार फिर से आप सभी का स्वागत। और इस वीडियो में क्या करने वाले हैं तो 25 से लेकर 30 नवंबर 2022 तक के जितने इंपॉर्टेंट current affairs हैं, चाहे प्री के पॉइंट ऑफ व्यू से हो चाहे मेंस के पॉइंट ऑफ व्यू से हो, इनका प्रॉपरली एनालिसिस कर लेने वाले हैं। 30 तक जो इस वीडियो को मैंने रखा है वो इसलिए ताकि फ्रेश दिसंबर जो है उसका अलग वीडियो आ जाए। तो बिना टाइम को वेस्ट करे क्या करते हैं, सीधा आ जाते हैं खाली स्लाइड पर। और यहाँ पर क्या है तो यहाँ पर है एक साहित्यकार। तो देखिए जी, असल में एक व्यक्ति है, नाम क्या है इनका, पांडे जी। अब ये पांडे जी क्या किए तो ये ना प्रसाद लेने के लिए गए कहाँ, सत्संग में। तो पांडे जी प्रसाद लेने गए सत्संग। अब सत्संग में क्या था तो कुछ दुर्जन लोग की क्या थी, भीड़ थी, मतलब उनका क्या था, संग्रह था। तो ध्यान रखना, जितने बदमाश लोग हैं वही लोग ज्यादा और भक्ति भाव दिखाते हैं। समझ में आया कि नहीं? तो कलयुग की सच्चाई है। तो पांडे जी प्रसाद लेने सत्संग में गए थे, वहां दुर्जन लोगों का संग्रह था। अब इन दुर्जन लोगों के साथ पांडे जी झगड़ा हो गया। अब झगड़ा हो गया तो कहां जाएंगे, कचहरी जाएंगे जी। क्लियर है कि नहीं? अब क्या करते हैं तो अब सबसे पहले साहित्यकार का नाम देखते हैं। तो क्या है, मेदनी प्रसाद पांडे। अब इनकी रचनाएं, तो सत्संग से क्या है, सत्संग विलास। दुर्जन से है दुर्जन दर्पण। संग्रह से क्या है, संग्रह सागर। और कचेरी इनकी अगली रचना। समझ में आया? तो पांडे जी, मेदनी प्रसाद पांडे, सत्संग से सत्संग विलास है, दुर्जन से क्या है, दुर्जन दर्पण, संग्रह से क्या है, संग्रह सागर, और आखिरी रचना क्या है, कचेरी। तो चलिए अब आगे बढ़ने से पहले आप सभी लोगों के लिए एक महत्वपूर्ण सूचना है। सूचना क्या है कि अगर आप इस बार का cgpsc प्रीलिम्स जो है उसको टारगेट कर रहे हैं, cgpsc प्रीलिम्स कौन सा, वर्ष 2022 का, जो कि 12 फरवरी 2023 को होने वाला है। तो अगर आप इस प्रीलिम्स को टारगेट कर रहे हैं और आपको ऐसा लगता है कि लगभग अब बचे हुए जो 60 दिन हैं, 60 से ज्यादा हैं, लेकिन 60 इसलिए मान रहा हूं क्योंकि 2 4 8 दिन तो कुछ काम निकल जाएगा, पढ़ नहीं पाओगे, कुछ हो जाएगा, जो भी है, बट 60 दिन मान के चलते हैं कि अपन पढ़ाई कर सकते हैं। तो अगर आपको ऐसा लगता है कि 60 दिन में आपको इस प्रीलिम्स को क्रैक करने के लिए जबरदस्त स्ट्रैटेजी चाहिए, एक जबरदस्त गाइडेंस चाहिए, तो Competition Community क्या कर रहा है, तो आप सभी के लिए अपने Durg और Raipur दोनों ही सेंटर्स पे क्रैश कोर्स लेके आ रहा है। अभी जो क्रैश कोर्स है ना, ये 60 घंटे 60 दिन का होने वाला है, जिसमें हम 200 घंटे की क्लासेस कराएंगे। और ये जो 200 घंटे की क्लासेस है ना, बिल्कुल फोकस्ड रहेगी आपके एमसीक्यू अप्रोच पर, ताकि प्री में आप सभी का ज्यादा से ज्यादा क्या हो सके, फायदा हो सके। और ये सभी चीजें मात्र 4900 रुपीस के फीस पर, मतलब दो महीने का क्लास है क्रैश कोर्स का, फी कितनी है इसकी, तो मात्र है 4900, 4900 रुपए मात्र। अब देखिए, इससे संबंधित अगर आपको अधिक जानकारी चाहिए तो हमारा जो Durg सेंटर है ना, Durg सेंटर में जो नंबर्स हैं उसको नोट कर लेंगे, seven eight six nine nine six one seven six three और दूसरा नंबर है seven eight six nine nine six two zero six two. तो महाराजा चौक जो है Durg में, उसी के पास में टॉमची रेस्टोरेंट है, ठीक उसी के सामने है हमारा सेंटर Durg में। Raipur की बात करें तो आरकेसी जो है ना, उसी के सामने जो साउथ एवेन्यू रोड है उसमें है साउथ एवेन्यू प्लाजा, उसके सेकंड और थर्ड फ्लोर पर क्या है हमारा ऑफिस। और नंबर से अगर कॉल करके पता करना चाहें तो Raipur सेंटर्स के क्या, Raipur सेंटर के क्या नंबर्स हैं, seven eight six nine nine six two zero seven one, nine one seven four six, six two zero seven zero. तो आपको अधिक जानकारी चाहिए इस क्रैश कोर्स से संबंधित तो आप इन नंबर्स पर कॉल करके अधिक जानकारी ले सकते हैं। चलिए अब हम क्या करते हैं, तो सबसे पहले लास्ट वीक के जो current affairs थे उनमें कुछ क्वेश्चंस मैंने दिए थे, उनके आंसर्स को देख लेते हैं। तो पहला क्वेश्चन क्या था, छत्तीसगढ़ सरकार की हाट बाजार क्लिनिक जो योजना है उसको किस अंतरराष्ट्रीय संस्था द्वारा सराहा गया था? तो आपको पता होना चाहिए, मैंने आपको लास्ट वीडियो में बताया था, वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन, विश्व स्वास्थ्य संगठन के द्वारा क्या किया गया था, इसे सराहा गया था। अगला क्वेश्चन क्या है, हाल ही में छत्तीसगढ़ राज्य बाल अधिकार संरक्षण आयोग द्वारा कौन से कार्यक्रम का चयन जो है स्कॉच अवार्ड सिल्वर के लिए किया गया है? तो कार्यक्रम क्या था, मोर मयारू गुरुजी। नेक्स्ट, श्रीमती तेजकुंवर नेताम वर्तमान में कौन से आयोग की अध्यक्षा हैं? छत्तीसगढ़ राज्य बाल अधिकार संरक्षण आयोग। और लास्ट क्वेश्चन क्या था, बेस्ट इनलैंड स्टेट और बेस्ट प्रोपराइटरी फर्म जो है इसका नेशनल अवार्ड, राष्ट्रीय पुरस्कार छत्तीसगढ़ को किस क्षेत्र में मिला है? तो मत्स्य पालन या फिशरीज के क्षेत्र में मिला है। चलिए अब आ जाते हैं 25 नवंबर से आगे 30 नवंबर तक के इंपॉर्टेंट current affairs तक। सबसे पहले नई चेतना अभियान में छत्तीसगढ़ की बिहान जो है उसकी महिलाओं ने क्या की है, सक्रिय भागीदारी दी है या एक्टिव पार्टिसिपेशन दिया है। ठीक है, बिहान तो हम लोग जानते हैं, कई बार इसको current affairs में मैं कवर कर चुका हूं। राष्ट्रीय ग्रामीण आजीविका मिशन, नेशनल रूरल लाइवलीहुड मिशन, ये है बिहान, इसको देख चुके हैं अपन कई बार, ठीक बात। अब ये जो नया अभियान है, नया कैंपेन है कह लो, नाम क्या है? नई चेतना। ये क्या है इसको समझते हैं। तो नाम क्या है पूरा? नई चेतना पहल बदलाव की। तो पूरा नाम क्या है? नई चेतना पहल बदलाव की। अब ये कैंपेन है, मतलब कब चालू होगा कब खत्म होगा, कुछ डेट होना चाहिए। तो ये चालू होने वाला है 25 नवंबर। अब 25 नवंबर का डेट तो निकल चुका है, मतलब ये 25 नवंबर से चालू हो चुका है, स्टार्ट हो चुका है। और कब तक चलने वाला है? तो 23 दिसंबर 2022 तक। तो अप्रोक्सीमेटली एक महीना मान लो, 25 नवंबर से 23 दिसंबर 2022 तक ये प्रोग्राम या ये कैंपेन या ये अभियान नई चेतना जो है वो चलाई जा रही है, ठीक है। अब ये नई चेतना है क्या? तो ध्यान रखना, लैंगिक भेदभाव, इंग्लिश में क्या कहते हैं? सेक्सुअल डिस्क्रिमिनेशन, मतलब लिंग के आधार पर जब भेदभाव होता है, तो लैंगिक भेदभाव या सेक्सुअल डिस्क्रिमिनेशन के विरुद्ध या अगेंस्ट में ये एक विशेष अभियान है या स्पेशल कैंपेन है। समझ में आया? तो नई चेतना जो स्टार्ट हुई है 25 नवंबर, चलेगी 23 दिसंबर 2022 तक। प्रैक्टिकली क्या है? तो जो सेक्सुअल डिस्क्रिमिनेशन है उसके अगेंस्ट में एक स्पेशल कैंपेन है या लैंगिक भेदभाव के विरुद्ध क्या है, एक विशेष अभियान है। अब ये जो अभियान है इसके शुभारंभकर्ता कौन थे? तो श्री गिरिराज सिंह। समझ में आया? अब गिरिराज सिंह जी कौन है? तो ग्रामीण विकास और पंचायती राज मंत्री हैं ये। तो ग्रामीण विकास और पंचायती राज मंत्री है, नाम क्या है? श्री गिरिराज सिंह। उन्होंने इसका शुभारंभ किया, इनॉग्रेट किया कह लो, ठीक है। अब इसी में छत्तीसगढ़ में जो बिहान की महिलाएं हैं उन्होंने क्या किया है? तो एक्टिवली पार्टिसिपेट किया है या सक्रिय तरीके से अपनी भागीदारी को दिखाया है, ठीक है। ऐसा ही एक लैंगिक भेदभाव को दूर करने का प्रोग्राम हमारे बस्तर एरिया में भी चलता है और उस प्रोग्राम का नाम क्या है? तो जेंडर परिवार चौपाल। समझ में आया? तो ध्यान रखना, एक ऐसा ही लैंगिक भेदभाव को दूर करने का प्रोग्राम हमारे यहां भी संचालित है बस्तर में। क्या है? जेंडर परिवार चौपाल। समझ में आ गया? अब ये जो जेंडर परिवार चौपाल है ना, इसके ऊपर एक डॉक्यूमेंट्री बनी है, डॉक्यूमेंट्री फिल्म, और इस डॉक्यूमेंट्री को प्रदर्शित भी किया गया, दिखाया गया। क्लियर है? तो I hope news जो है उसको प्रॉपर्ली आप समझ तो गए होंगे। अब इसमें से अपन क्वेश्चंस को देखते हैं। सबसे पहले एमसीक्यू के फॉर्म में क्वेश्चंस को बताता हूं। तो सबसे पहले आपको पूछ सकता है कि ये जो नई चेतना अभियान है इसका संबंध किससे है? तो संबंध है लैंगिक भेदभाव के विरुद्ध ये विशेष अभियान है। तो पहला क्वेश्चन। सेकंड क्वेश्चन क्या बन जाएगा, कब से कब तक? तो 25 नवंबर से लेकर 23 दिसंबर 2022 तक, ठीक है।
थर्ड क्या बन जाएगा, शुभारंभकर्ता कौन, श्री गिरिराज सिंह। तो ये थर्ड क्वेश्चन क्लियर है। ये फोर्थ क्वेश्चन ऐसा उल्टा घुमा सकता है कि छत्तीसगढ़ की बिहान की जो महिलाएं हैं उन्होंने निम्न में से किस कार्यक्रम में एक्टिवली क्या की है, पार्टिसिपेशन की है। तो उस समय आंसर क्या लेंगे, नई चेतना। तो ऐसे चार तो एमसीक्यूज बहुत इजीली बन सकते हैं। अब अगर बात करें अपन मेंस के क्वेश्चन की, तो ध्यान आपको रखना है सबसे पहले थर्टी वर्ड्स में पेपर नंबर फाइव में पार्ट वन में आपको नई चेतना के ऊपर शॉर्ट नोट पूछ सकता है कि नई चेतना जो है ये क्या है। क्लियर है, तब आप बताइएगा। उसके बाद एक क्वेश्चन और बन सकता है, जेंडर परिवार चौपाल, थर्टी वर्ड्स में कि जेंडर परिवार चौपाल क्या है। तो आप बता देना कि बस्तर एरिया में संचालित लैंगिक भेदभाव को दूर करने का ये प्रोग्राम है, नाम क्या है, जेंडर परिवार चौपाल। क्लियर है। तो यहां से दो मैंने मेंस के क्वेश्चन बता दिए और लगभग लगभग चार तरीके के प्री के क्वेश्चंस भी हमने क्या किया यहां पर डिस्कस कर लिया। चलिए अगले न्यूज पर आते हैं। सबसे पहले क्या है, तो छत्तीसगढ़ के उप स्वास्थ्य केंद्र हैं उनको क्या मिला है, नेशनल क्वालिटी अश्योरेंस स्टैंडर्ड, इसका मिला है सर्टिफिकेशन। समझ में आया? तो छत्तीसगढ़ के उप स्वास्थ्य केंद्र जो हैं उनको एनक्यूएएस सर्टिफिकेशन मिला है और ऐसा करने वाला छत्तीसगढ़ जो है देश का कौन सा राज्य बन गया है, फोर्थ, चौथा राज्य बन गया है। तो ऐसा करने वाला छत्तीसगढ़ भारत का कौन सा राज्य है, चौथा राज्य है, फोर्थ राज्य है। अब आप समझिएगा बेसिकली है क्या, तो दुर्ग जिले में अमलेश्वर है, जानते होंगे आप लोग अमलेश्वर का स्टोरी। तो अमलेश्वर ग्राम पंचायत था, से इसको क्या डिक्लेयर किया गया कि ये बनेगी नगर पंचायत। से अब क्या बोल दिए हैं, क्या बनने वाला है, नगर पालिका। समझ में आया? अभी एक साल के अंदर का पूरा पूरा डेवलपमेंट है, एक साल में नहीं सात आठ महीने के अंदर का पूरा डेवलपमेंट है अमलेश्वर का। तो दुर्ग जिले का अमलेश्वर है, मतलब खारून नदी के जस्ट उस पार। और उसके बाद Raipur जिला जो है ना, वहां पर है निस्दा। आपको याद आया होगा राजीव समोदा निस्दा व्यपवर्तन डाइवर्जन, ठीक है, महानदी के ऊपर एक परियोजना है ना निर्माणरत, ठीक। तो ये जो निस्दा जाओगे ना, एकदम आपका महानदी के ऊपर, मतलब उस पार चले जाओगे तो क्या है, महासमुंद बॉर्डर, महासमुंद डिस्ट्रिक्ट लग जाएगा। तो एक Raipur जो है उसके बिल्कुल वेस्ट में अमलेश्वर और एक एकदम इसके ईस्ट में निस्दा, ऐसे लोकेशन में है दोनों। तो अमलेश्वर और निस्दा, यहां पर जो हेल्थ एंड वेलनेस सेंटर है तो अमलेश्वर और निस्दा का जो हेल्थ एंड वेलनेस सेंटर है उसको क्या हुआ है, राज्य के पहले NQAS सर्टिफाइड उप स्वास्थ्य केंद्र के रूप में ये सर्टिफाइड हुए हैं या बने हैं। तो अमलेश्वर और निस्दा का जो हेल्थ एंड वेलनेस सेंटर है वो हमारे राज्य का क्या है, पहला NQAS national quality assurance standard certified उप स्वास्थ्य केंद्र है। समझ में आया? अब ये जो NQAS है <coughs> क्या ये किसी भी अस्पताल को मिल जाता है? तो ऐसा नहीं है। होता क्या है, NQAS देने के लिए अस्पतालों के परफॉर्मेंस का एनालिसिस किया जाता है। किस आधार पर? तो 12 इंडिकेटर्स होते हैं और इन इंडिकेटर्स के आधार पर, इंडिकेशन लिख रहा हूं मैं अभी, इंडिकेटर्स, तो 12 इंडिकेटर्स होते हैं। समझ में आया? हिंदी में बोलोगे 12 मानक हैं और इन मानकों या इंडिकेटर्स के आधार पर अस्पतालों के परफॉर्मेंस का एनालिसिस किया जाता है और इस एनालिसिस के बाद ही क्या होता है, तो केंद्रीय स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्रालय जो है उसके द्वारा इस गुणवत्ता प्रमाण पत्र को जारी किया जाता है। तो कोई भी हेल्थ सेंटर हो, हॉस्पिटल हो, 12 इंडिकेटर्स के आधार पर उसके परफॉर्मेंस का एनालिसिस किया जाएगा। उसके बाद ही केंद्रीय स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण जो मंत्रालय है, समझ में आया, <coughs> उसके द्वारा इस गुणवत्ता प्रमाण पत्र को किया जाता है जारी। क्लियर है? अब पूरा का पूरा ये जो प्रमाण पत्र जारी करने का ये जो प्रोसेस है उसमें उनके परफॉर्मेंस का एनालिसिस किया जा रहा है। तो ये जो पूरा का पूरा प्रक्रिया हुआ या पूरा का पूरा प्रोसेस है, ये क्यों किया जाता है? तो ये जो पूरा कंप्लीट प्रोसेस है ना, इसका एम ये है कि जितने अस्पताल हैं उनमें जितनी भी सुविधाएं हैं वो सब क्या हो, सुदृढ़ हो या स्ट्रेंथन हो, जिसके कारण जितने भी पेशेंट्स वहां पर जाएं क्या हो सके, तो उन्हें अच्छी क्वालिटी का इलाज मिल सके। तो परफॉर्मेंस एनालिसिस करेंगे। परफॉर्मेंस एनालिसिस में बहुत सारा चीज होता है, 12 इंडिकेटर्स रखे हैं, तो इन 12 इंडिकेटर्स के आधार पर क्या है, एनालाइज किया जाएगा कि ये सही में ये जो अस्पताल हैं अच्छे हैं, अच्छी सुविधाएं दे रहे हैं कि नहीं, जिसके कारण वहां के पेशेंट्स को क्वालिटी वाला स्वास्थ्य सेवा, हेल्थ सर्विसेज मिल रहा है कि नहीं। अगर हाँ, तभी उसको प्रमाण पत्र दिया जाएगा, नहीं तो नहीं दिया जाएगा। मतलब इसके पीछे का कह लो पूरा का पूरा लॉजिक ये है कि पूरा पूरा जो हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर है उसको क्या करना और बेहतर करना, ताकि इससे पेशेंट्स को बेहतर क्वालिटी का हेल्थ सर्विस जो है वो मिल सके। तो अभी तक छत्तीसगढ़ के कुल सत्तावन अस्पतालों को, 57 हॉस्पिटल्स को ये ऐसा NQAS का प्रमाण पत्र प्राप्त हो चुका है। आई होप इस न्यूज को प्रॉपर्ली आप लोग समझ गए होंगे। अब क्या करते हैं तो आ जाते हैं सीधा एमसीक्यूज पर।
तो पहला एमसीक्यू, NQAS, ये जो क्वालिटी एश्योरेंस सर्टिफिकेट है कौन जारी करता है? तो केंद्रीय स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्रालय। ये हो गया पहला क्वेश्चन। सेकंड क्वेश्चन, कौन से हेल्थ एंड वेलनेस सेंटर्स को मिला है? अमलेश्वर, निस्दा, अमलेश्वर, Durg, निस्दा, Raipur. अगला, अभी तक छत्तीसगढ़ के कुल कितने अस्पतालों को मिल चुका है? 57। तो ये तीन क्वेश्चंस किसमें हो सकते हैं? एमसीक्यूज में काम आ सकते हैं। अब अगर आप लोग मेंस की बात करो तो मेंस पे डायरेक्टली तो आपको पूछेगा नहीं, 30 वर्ड्स में बता दो किसको किसको NQAS certification मिला है करके। बट अगर हेल्थ सर्विसेज के ऊपर कोई ऐसे आ रहा है तो आप बता सकते हो हमारे यहाँ 57 हॉस्पिटल्स को NQAS का सर्टिफिकेशन मिला है, मतलब हमारे यहाँ पर जो हेल्थ फैसिलिटीज हैं, स्वास्थ्य सेवाएं हैं, वो बेसिकली क्या हैं, अच्छी हैं करके। तो इस प्रकार के पॉइंट को आप ऐसे में यूज कर सकते हैं। चलिए अब आ जाते हैं अपने नेक्स्ट टॉपिक पर। ठीक है भाई, तो एक पत्रिका है, नाम है क्या? अरई तुतारी। ये है छत्तीसगढ़ी भाषा में। तो मीर अली मीर जी का आपने सुना होगा, नंदा जही कारे नंदा जही कारे नंदा जही का, कमरा ओ खुमरी अरई तुतारी, वही वाला अरई तुतारी, समझ में आया? और एक गीत संग्रह है, नाम क्या है? चंदन अस मोर गांव माटी। इसका विमोचन किया गया, किसके द्वारा किया गया? भूपेश बघेल जी के द्वारा। तो इसका विमोचन कौन किए हैं? भूपेश बघेल जी। तो गीत संग्रह है चंदन अस मोर गांव के माटी, और छत्तीसगढ़ी पत्रिका है क्या? अरई तुतारी। क्लियर है ये? अब आपको ध्यान क्या क्या चीजों को रखना है, थोड़ा सा न्यूज ना प्री पॉइंट ऑफ व्यू से ज्यादा इंपॉर्टेंट है या एमसीक्यू पॉइंट ऑफ व्यू से, तो ध्यान आपको ये रखना है कि अरई तुतारी ये बेसिकली छत्तीसगढ़ी भाषा की पहली मासिक पत्रिका है। तो अरई तुतारी छत्तीसगढ़ी लैंग्वेज का क्या है? फर्स्ट मंथली जर्नल है कह लो, पहली मासिक पत्रिका है। ठीक है, अब इसमें बेसिकली क्या है, छत्तीसगढ़ की जो संस्कृति है उसमें बहुत सारी चीजें आती हैं, जैसे पर्व हो गए, नृत्य हो गए, पर्यटन स्थल है, सिनेमा, साहित्य, इन सभी से जुड़े हुए जो अलग-अलग आलेख हैं, बहुत सारे डॉक्यूमेंट्स हैं कह लो, इन सभी का क्या है, ये छत्तीसगढ़ी लैंग्वेज या छत्तीसगढ़ी भाषा में एक संग्रह है। तो अरई तुतारी किससे जुड़ा हुआ है? संस्कृति से। और जो गीत संग्रह है चंदन अस मोर गांव के माटी, अब इसमें एक गीतकार हैं, नाम है क्या? श्री चंपेश्वर गोस्वामी। इन्होंने क्या किया है, तो छत्तीसगढ़ी भाषा में लगभग 72 गीत लिखे हैं। उन सभी का क्या है, ये एक कंपाइलेशन है, एक पुस्तक या बुक के रूप में। समझ में आया? तो I hope समझ गए होंगे आप लोग कि चंदन अस मोर गांव के माटी गीतों का संग्रह है 72 सॉन्ग्स का। राइटर कौन है जिसके?
चंपेश्वर गोस्वामी। और अरई तुतारी जो है वो क्या है? छत्तीसगढ़ी भाषा की पहली मंथली मैगजीन है, जर्नल है, मासिक पत्रिका है, जो कि छत्तीसगढ़ की संस्कृति के ऊपर आधारित है। अब इसमें से क्वेश्चन क्या-क्या बन सकते हैं, तो एमसीक्यू के क्वेश्चन देखते जाइएगा। सबसे पहले पूछेगा चंदन अस मोर गांव के माटी क्या है, तो बताना ये गीतों का संग्रह है। और अरई तुतारी क्या है, तो छत्तीसगढ़ की पहली छत्तीसगढ़ी भाषा की मासिक पत्रिका। क्लियर है ये बात। अब नेक्स्ट क्या है, इसका विमोचन किसके द्वारा किया गया? मुख्यमंत्री श्री भूपेश बघेल के द्वारा। नेक्स्ट पूछ सकता है चंदन अस मोर गांव के माटी में किनके गीतों का संग्रह है, तो गीतकार चंपेश्वर गोस्वामी। तो इतने क्वेश्चंस को आप लोग क्या करिएगा, तीन से चार एमसीक्यूज को आप प्री के लिए रेडी कर लीजिएगा। चलिए अब नेक्स्ट आ जाते हैं, तो वजन त्योहार, इसके बारे में ऑलरेडी अपन देख चुके थे, इसके आंकड़े आ गए हैं। आंकड़ों को मैं बता देता हूं, एमसीक्यू के फॉर्म में डायरेक्टली भी पूछा जा सकता है या मेंस में तो बहुत काम आते हैं ये आंकड़े जब ऐसे लिखोगे तब। ठीक है, तो वजन त्योहार 2022 के आंकड़े हैं ये। ठीक है, सबसे पहले वजन त्योहार जो है उसके आंकड़े कौन जारी किया है, कराया था महिला एवं बाल विकास विभाग जो है छत्तीसगढ़ का, या मंत्रालय कह लो, <coughs> उसके द्वारा किया गया था। तो आंकड़े भी वही लोग दिए हैं। क्लियर है। अब 2019 में छत्तीसगढ़ में जो कुपोषण का दर था, मैल न्यूट्रिशन का रेट था, वो 23.37% था। 2021 में घटकर हुआ कितना, 19.86%, और 2022 में घटकर कितना हो चुका है, 17.76%। तो ये आपको याद रखना है कि छत्तीसगढ़ में कुपोषण की दर 2022 में वजन त्योहार के आंकड़ों के अनुसार कितनी है, 17.76%। क्लियर है ये। इस प्रकार आप देखोगे तो 2019 से अभी 22 तक देखोगे तो कुपोषण की दर है उसमें क्या है, लगातार हमको कमी देखने को मिली है। अब इसके बाद राष्ट्रीय परिवार स्वास्थ्य सर्वेक्षण, national family health survey NFHS पांच दो हजार बीस इक्कीस, इसमें भी क्या है, छत्तीसगढ़ की कुपोषण दर को बताया गया। इसमें बताया गया छत्तीसगढ़ की कुपोषण दर कितनी है, 31.3%। क्लियर है ये। तो वजन त्योहार में कुपोषण का दर कितना पता चल रहा है, 17.76। समझ में आया कि नहीं आया? और नेशनल फैमिली हेल्थ सर्वे जो है इसमें क्या बताया गया है, इसमें बताया गया है कि छत्तीसगढ़ में कुपोषण की दर जो है वो है 31.3%। क्लियर है ये, ठीक है। अब बेसिकली आपको ध्यान रखना है कि नेशनल फैमिली हेल्थ सर्वे ये बता रहा है कि ये जो कुपोषण की दर है ये पाँच वर्ष तक के बच्चों के वजन के आधार पर लिया गया है। तो पाँच वर्ष के बच्चों के वजन, पाँच वर्ष तक के बच्चों के वजन के आधार पर लिया हुआ परसेंटेज कितना है, 31.3%। ठीक है ये। अब नेशनल एवरेज देखोगे राष्ट्रीय स्तर पर तो कुपोषण की दर कितनी है, तो पांच वर्ष तक में 32.1% है। छत्तीसगढ़ में कितनी है, 31.3 है। थोड़ा सा नेशनल एवरेज से कम है, बट फिर भी मुझे लगता है कि बहुत ज्यादा है, इसमें और सुधार की जरूरत अब 2 अक्टूबर 2019 मतलब गांधी जयंती 2019 के दिन क्या किया गया था? तो प्रदेश में कुपोषण से मुक्ति के लिए मुख्यमंत्री सुपोषण अभियान को स्टार्ट किया गया था। क्या किया गया था? मुख्यमंत्री सुपोषण अभियान को स्टार्ट किया गया। ठीक है, अब हम लोग देखते हैं भाई इसमें से क्वेश्चंस क्या-क्या बन सकते हैं। तो सबसे पहला ही क्वेश्चन बन सकता है कि मुख्यमंत्री सुपोषण अभियान कब से शुरू किया गया है, तो डेट रहेगा सेकेंड ऑफ अक्टूबर 2019। तो ये पहला एमसीक्यू हो गया। फिर पूछ सकता है नेशनल फैमिली हेल्थ सर्वे 5 जो है इसके अनुसार छत्तीसगढ़ में कुपोषण की दर अभी कितनी है, तो 31.3% है। क्लियर है ये, तो ये सेकंड हो गया, डन। अब इसके बाद अपन देखें कि मेंस में हम क्या-क्या चीजों को ले सकते हैं। तो सबसे पहले स्वास्थ्य से संबंधित अगर कोई ऐसे आ गया तो आप बता सकते हैं कि सुपोषण अभियान के आंकड़े जारी होने के बाद अभी छत्तीसगढ़ में सुपोषण अभियान बोल दिया, सॉरी हाँ, वजन त्योहार, वजन त्योहार के आंकड़े जारी होने के बाद छत्तीसगढ़ में वर्ष 2022 में कुपोषण की दर कितनी है, 17.76% है और ये पिछले वर्ष की तुलना में कितना कम है, 2.1%, 2.1 है ना, 2.1% कम है। तो ये दो डेटा जो है आप इसको किसमें यूज कर सकते हो, तो ऐसे में यूज कर सकते हो। क्लियर है, डायरेक्टली नहीं पूछेगा, डायरेक्टली जो मैंने नीचे बताया ये पूछ सकता है। ठीक, चलिए अब अगले क्वेश्चन पर सॉरी अगले <laughs> स्लाइड पर आ जाते हैं। अगला स्लाइड क्या है कि छत्तीसगढ़ में मैटरनल मोर्टेलिटी रेट जो है इसमें आ गई है गिरावट। क्लियर है, तो एक नया रिपोर्ट आया है एस आर एस का एम एम आर बुलेटिन 2018-20। समझ में आया? तो S R S R S M M R bulletin 2018-20 आया है, जिसके अनुसार हमारे यहाँ पर छत्तीसगढ़ में मातृत्व मृत्यु दर, मैटरनल मोर्टेलिटी रेट जो है वो कम हो गया है। कम होके कितना हो गया है, 137। पहले कितना था, 159। तो 159 से कम होके कितना हो गया है, 137। तो ध्यान रखना पहले एमएमआर का डेफिनेशन क्या है, तो ध्यान रखेंगे प्रति 1 लाख जीवित जन्म, मतलब 1 लाख जो लाइव बर्थ होते हैं, जीवित जन्म होते हैं, उसके अगेंस्ट में कितनी माताओं की मृत्यु हो जाती है, उसी को कहते हैं क्या, मातृत्व मृत्यु दर। तो 1 लाख जीवित जन्म या 1 लाख लाइव बर्थ में कितनी माताओं की मृत्यु हो जाए, डेथ हो जाए, वही क्या है, मातृत्व मृत्यु दर। तो अब ये बता रहा है कि ये घट के हो चुका है 137 या 137, मतलब छत्तीसगढ़ में 1 लाख जीवित जन्मों में 1 लाख लाइव बर्थ्स में 137 मदर्स का <coughs> या माताओं की मृत्यु हो जाती है, ये बता रहा है ये डेटा। क्लियर है ये? ठीक, तो पहले 159 था, अभी कितना हो चुका है, 137।
तो 22 अंकों की गिरावट देखने को मिल रही है, माइनस कर देना, पता चल जाएगा। अब नेशनल एवरेज भारत का कितना है भैया? तो 97 है। तो हमको देख के खुश नहीं हो जाना है कि 159 से घटकर एमएमआर 137 हो गया है करके। हमको ये ध्यान रखना है कि नेशनल एवरेज अभी 100 से कम है, तो अभी हमको बहुत ज्यादा इंप्रूवमेंट जो है उसकी जरूरत है। अब अगर क्वेश्चन की बात करें तो सीधा एमसीक्यू के फॉर्म में वही पूछ देगा, एसआरएस एमएमआर बुलेटिन 2018-20 के अनुसार छत्तीसगढ़ में एमएमआर या मातृ मृत्यु दर कितना है? तो 137। और या वही हेल्थ से संबंधित कोई ऐसे आएगा तो आप बता सकते हैं कि एमएमआर जो है उसमें निरंतर गिरावट छत्तीसगढ़ में देखने को मिल रहा है करके। ठीक, चलिए अब नेक्स्ट टॉपिक पर आ जाते हैं। तो सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट, ठोस अपशिष्ट प्रबंधन के लिए जगदलपुर नगर निगम जो है उसको क्या मिला है? पुरस्कार। कौन सा पुरस्कार? तो सेकंड देश में। समझ में आया? तो ये जो पुरस्कार है इसको दे कौन रहा है? तो सीआईआई, भारतीय उद्योग परिसंघ के द्वारा इसको दिया जा रहा है। क्यों दिया जा रहा है? तो मैं बताया हूं, सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट के लिए। तो सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट के लिए इसको दिया जा रहा है। क्लियर है ये किसको मिला है? जगदलपुर म्युनिसिपल कॉरपोरेशन को। तो पूरे बस्तर संभाग में एक ही नगर निगम है, वो कौन सा है? जगदलपुर नगर निगम। ठीक है। अच्छा, यहां पर महापौर कौन है? तो श्रीमती सफीरा साहू जी हैं। और आयुक्त कौन है? निगम आयुक्त, म्युनिसिपल कमिश्नर दिनेश कुमार नाग जी। तो महापौर कौन है? श्रीमती सफीरा साहू। और आयुक्त कौन है? दिनेश कुमार नाग जी। उन्होंने ही इस क्या किया है, पुरस्कार को ग्रहण किया है। क्लियर है ये? ठीक बात है। अब देने वालों का नाम लिखा है, बट मुझे नहीं लगता कि उतना ज्यादा इंपॉर्टेंट है। <coughs> कौन ग्रहण किया, किसको मिला, कौन सा प्राइज मिला, क्यों मिला, ज्यादा इंपॉर्टेंट है। ठीक है। अब बस्तर में जो जगदलपुर नगर निगम है उसने बहुत सारे पहल चलाए हैं सफाई से संबंधित। कौन कौन से हैं? प्लास्टिक लाओ थैला पाओ, आमचो सुघर गार्डन, उसके अलावा मेरा वार्ड सुंदर वार्ड, दलपत सागर दीपोत्सव, और इन सभी के माध्यम से क्या किया है, स्वच्छता का प्रचार किया है। समझ में आया? इसके अलावा डोर टू डोर कचरा का जो संग्रहण हो रहा है उसको भी क्या किया है, डिजिटल करने का काम किया है। मतलब ऑल इन ऑल बहुत बेहतर तरीके से सॉलिड वेस्ट को मैनेज करने का काम किया है, जिसके कारण ये अवार्ड मिला है। अब आ जाते हैं क्वेश्चन पर। तो क्वेश्चन ध्यान रखना, पूछेगा सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट के लिए छत्तीसगढ़ के किस नगर निगम को पुरस्कृत किया गया है? तो क्वेश्चन नंबर वन आंसर क्या आएगा? जगदलपुर नगर निगम। कौन सा अवार्ड मिला है भैया? सेकंड।
ठीक, तो सेकंड प्राइज मिला है। थर्ड क्यों मिला है? सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट के लिए, ठोस अपशिष्ट प्रबंधन के लिए। किसने ग्रहण किया है? सफीरा साहू जी, और आयुक्त हैं दिनेश कुमार नाग। तो इस प्रकार के चार क्वेश्चंस जो हैं बहुत इजीली एमसीक्यू के फॉर्म में क्या है, बन सकते हैं। चलिए अब आ जाते हैं इस वीक के लास्ट न्यूज पर, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है। तो लैंड एडवेंचर पुरस्कार, तो हमारे यहाँ पर माउंटेनियर हैं, पर्वतारोही हैं सुश्री नैना सिंह धाकड़। ठीक है, तो सुश्री नैना सिंह धाकड़ जो हैं उनको भारत के राष्ट्रपति श्रीमती द्रौपदी मुर्मू जी ने क्या किया है, तो तेंजिंग नोर्गे राष्ट्रीय पुरस्कार के तहत लैंड एडवेंचर अवार्ड या पुरस्कार से सम्मानित किया है। ठीक है, अब ये जो उपलब्धि है इसको हासिल करने वाली भारत की पहली महिला पर्वतारोही, first female mountaineer of India बन गई है कौन? सुश्री नैना सिंह धाकड़। आपको ध्यान होगा Competition Community में जैसे ही इन्होंने एवरेस्ट को स्केल किया था, जस्ट उसके कुछ दिन बाद ही हम लोगों ने इनको इंटरव्यू किया था। बच्चों को काफ़ी ज़्यादा मोटिवेशन इससे मिला था और सीधी सी बात है बहुत बड़ा काम इन्होंने किया है तो सोर्स ऑफ मोटिवेशन तो है ही ये। ठीक है, अब नैना सिंह धाकड़ ने क्या किया था, तो दुनिया की जो सबसे ऊंची चोटी है माउंट एवरेस्ट और जो फोर्थ हाईएस्ट पीक है माउंट लोत्से, दस दिनों के भीतर उसमें चढ़ाई करके क्या किया था, तिरंगा फहराया था। क्लियर है? चलिए तो क्वेश्चन को देख लेते हैं, इसमें से क्या क्वेश्चन आ सकता है। तो सीधा सीधा पूछ सकता है, लैंड एडवेंचर अवार्ड छत्तीसगढ़ की किस महिला पर्वतारोही को मिला है? Sushri Naina Singh Dhakad, first question. Second question, Sushri Naina Singh Dhakad किस खेल से संबंधित है? पर्वतारोहण। क्लियर है ये? ठीक है। फिर पूछेगा भारत की पहली महिला पर्वतारोही जिनको लैंड एडवेंचर अवार्ड मिला है कौन है? नैना सिंह धाकड़ जी, थर्ड। तो ये तीन क्वेश्चंस जो है बहुत इजीली इस स्लाइड से बन सकते हैं और ये जो स्लाइड है थोड़ा सा एमसीक्यू के फॉर्मेट में ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, या ये न्यूज़ सबसे ज़्यादा एमसीक्यू के फॉर्म में इंपॉर्टेंट है। ठीक है, चलिए अब लास्ट में क्या करते हैं तो कुछ क्वेश्चंस को देख लेते हैं और इन क्वेश्चंस के बाद इस वीडियो को एंड करेंगे। तो छत्तीसगढ़ के किस पर्वतारोही को राष्ट्रपति श्रीमती द्रौपदी मुर्मू ने तेनजिंग नोर्गे राष्ट्रीय पुरस्कार के तहत लैंड एडवेंचर पुरस्कार से क्या किया है, सम्मानित किया है? अभी देखा है अपन ने। अगला क्वेश्चन क्या है, एसआरएस 2018-20 के आंकड़ों के अनुसार प्रति एक लाख जीवित बच्चों में या जीवित बच्चों के जन्म पर मातृ मृत्यु दर कितनी है छत्तीसगढ़ में? तो ये अपन देख ही चुके हैं। अगला क्वेश्चन क्या है, छत्तीसगढ़ उप स्वास्थ्य केंद्र स्तर पर एनक्यूएस सर्टिफिकेट हासिल करने वाला देश का कौन सा क्रम का राज्य है? तो इसको भी देख लीजिए। और लास्ट क्या है, वजन त्योहार 2022 के जारी आंकड़ों के अनुसार प्रदेश में पिछले एक वर्ष में कुपोषण की दर में कितने प्रतिशत कमी आई है। तो इन सभी चीज़ों को मैंने आपको बताया है। तो मैं एक्सपेक्ट करूंगा कि आप इस वीडियो को प्रॉपर्ली पूरा देखने के बाद इन क्वेश्चंस को कमेंट सेक्शन में क्या करेंगे, कमेंट करके इनके आंसर्स को बताएंगे। चलिए, तो यहाँ पर ये वीडियो हो जाता है फिनिश। अगला वीडियो जो है उसमें क्या करेंगे, तो दिसंबर के current affairs को अपन स्टार्ट करेंगे। तो मैं मिलूंगा आप सभी को अपने अगले वीडियो में, तब तक के लिए thank you and take care.